नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप देखना शुरू कर चुके हैं ब्रो ज्ञान टॉक। आज हम एक ऐसे व्यक्ति के साथ बैठे हैं जिन्होंने अभी हाल ही उन्होंने एक बहुत बड़ा अचीवमेंट किया है और वो अचीवमेंट क्या है हम जानेंगे उन्हीं के ज़ुबानी, उन्हीं की कहानी। तो चलिए हम उनसे बात करते हैं। बातचीत स्टार्ट करने से पहले हम उत्कर्ष से जानेंगे कि कौन है उत्कर्ष वर्मा और उनका क्या इंट्रोडक्शन है। तो उत्कर्ष, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और सबसे पहले आप अपने बारे में हमारे व्यूअर्स को कुछ बताइए।
मेरा नाम उत्कर्ष वर्मा है और मैं महमूरगंज वाराणसी में रहता हूँ। और मैंने ग्रेजुएशन 2018 में कंप्लीट की।
जी।
फिर उसके बाद मैंने cycling स्टार्ट की।
जी।
उसके पहले मैं माउंटेनिंग करता था।
जी।
माउंटेनिंग में मैं इंस्ट्रक्टर हूँ।
जी।
तो फिर उसके बाद अभी थोड़ा सा माउंटेन्स के पीछे जाना थोड़ा कम हो गया क्योंकि पहला है कि बजट, उसके बाद फिर है कि वो नहीं अरेंज हो पाता है, तो इसके लिए मैं नहीं जा रहा हूँ अभी।
हम्म।
लेकिन cycling करता हूँ और पूरे बनारस में सभी को cycling करवाता भी हूँ, क्योंकि हमारा एक क्लब है बनारस cycling क्लब, तो उसमें हम सभी को साथ में cycling करते हैं, साथ में हम लोग।
करवाते हैं। जी।
तो अच्छा लगता है। मैंने बीस दिसंबर को ये या राइड स्टार्ट की थी और बीस दिसंबर से फिर मैंने पहले मैंने दिल्ली तक कवर किया, फिर उसके बाद दिल्ली मैंने पाँच दिन में कवर किया था।
हम्म।
फिर उसके बाद मैंने फिर मुंबई और फिर बैंगलोर, चेन्नई कवर करते हुए फिर फिर कोलकाता से फिर इधर कोलकाता से वाराणसी कल मैंने फिनिश किया। Sixty six six thousand two hundred eighty six kilometre हुआ और इस राइड में। और ये मैंने total thirty six day seven hour forty five minute में कंप्लीट किया था। और इसके पहले जो एक लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में ये रिकॉर्ड था फोर्टी फाइव डेज़ का कुछ था, तो इसको मैंने थर्टी सिक्स डेज़ में कंप्लीट किया।
अभी जो कल आपने cycling पूरी की है, इससे पहले भी आपने ऐसी कोई यात्रा की है जो कि हमारे व्यूअर्स को जानना चाहिए?
हम्म। हम्म, इसके पहले मैंने जम्मू से कन्याकुमारी किया था और अरुणाचल प्रदेश से गुजरात किया था, तेजू अरुणाचल से कोटेश्वर गुजरात तक लास्ट मैंने एंड किया था। तो कश्मीर से कन्याकुमारी मैंने सात दिन नहीं अट्ठारह दिन आठ घंटे में किया था। और फिर अरुणाचल प्रदेश गुजरात से फिर उसके बाद फिर मैंने किया था ये ट्वेंटी डेज़ थ्री आवर्स में कंप्लीट किया था। तो यही।
अच्छा उत्कर्ष, आप ये बताइए कि जैसे अभी आपने नॉन गियर कैटेगरी में cycling की है, इससे पहले आपसे पहले भी क्या कोई इस कैटेगरी में इतनी दूरी तय कर पाया है?
हम्म। हम्म, नॉन गियर साइकिल में फोर्टी फाइव डेज़ में नहीं किया था ये किसी ने राइड।
जी।
ये मेरा फर्स्ट राइड है कि मैंने नॉन गियर में गोल्डन क्वाड्रिलेटरल हाईवेज़ को मतलब फोर मेट्रो सिटीज़ को मैंने नॉन गियर में सबसे फास्टेस्ट मतलब सबसे तेज़ किया है।
जी।
और सोलो वो भी अकेले, कोई भी अनसपोर्टेड मतलब इसमें आपका कोई आपका बैकअप टीम नहीं होती है। जो भी है पंचर हुआ या तो किसी भी हेल्थ इश्यूज़ हुआ, वो आपको खुद फेस करना है। और साथ ही साथ सारा कुछ आपको सिखा देता है ये साइकिल।
जी।
अगर आप अकेले एक एक बार जाते हैं ना किसी ट्रैवल पे या तो कहीं पे भी ऐसे ये cycling या तो कुछ भी cycling हो या बाइकिंग हो कुछ भी, तो उसमें आप मतलब अकेले आप जब भी ट्रैवल करते हैं तो उसमें आपको कैसे रहना है, कैसे क्या करना है, वो आपको एक एक घंटे में आप सीख जाते हैं।
जी।
तो ये काफ़ी बहुत चैलेंजिंग है ये, तो अच्छा लगता है।
कोई भी व्यक्ति है जब कोई काम करता है तो उसके पीछे कोई ना कोई मोटिव होता है, कोई मैसेज देना चाहता है जिससे हमारी सोसाइटी, हमारे लोग सीखें। इस पूरी cycling सफ़र के दौरान आपका मैसेज क्या था? आप सोसाइटी को क्या मैसेज देना चाहते हैं?
मेरा मैसेज यही है कि जो भी छोटा सा काम हुआ, कम्यूट हुआ, मतलब आप अपने छोटे से काम के लिए भी अगर आप साइकिल का उपयोग करते हैं तो उससे इन्वायरमेंट और साथ ही साथ आपका हेल्थ बिल्डअप होगा और इन्वायरमेंट आपकी बची रहेगी। अभी क्या है, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो आपका पॉल्यूशंस और ये सब है ना, तो उसकी वजह से बैलेंस बिगड़ चुका है। तो वो आगे जाके अभी सुधारने के लिए हमें कुछ न कुछ कदम उठाना पड़ेगा।
जी।
अभी क्या है कि यहाँ से हम दो दो बीस बीस तीस तीस किलोमीटर में हम वेदर डिफरेंस देखते हैं। आप सिटीज़ में आएंगे तो आपको पाँच से दस डिग्री का अंतर दिखेगा। तो ये नहीं होना चाहिए ज़्यादातर, अधिकतर नहीं होना चाहिए, क्योंकि सिटीज़ में आप टेम्परेचर पॉल्यूशन की वजह से ही मतलब डाउन है। और जब आप थोड़ा सा आउट एरिया खेत की तरफ जाते हैं जहाँ पे हरियाली है, वहाँ पे आप टेम्परेचर देखते हैं कि थोड़ा ठीक है, आपको रहने में अच्छा होता है, काफ़ी सारी सुविधा होती है, तो वो अच्छा है। ग्रीन ग्रीन मतलब हरियाली है तो अच्छा है।
तो उत्कर्ष का ये कहना है कि इस पूरी cycling के पीछे जो हमारा संदेश रहा वो ये रहा कि हम cycling को प्रमोट करें। आज जनरली देखा ये जाता है कि यदि हमको कहीं 10 किलोमीटर 5 किलोमीटर की रेंज में जाना है तो हम फट से बाइक उठा लेते हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जब एक बंदा, एक व्यक्ति जब इकसठ सौ किलोमीटर cycling से पूरी कर सकता है तो हमें बहुत कुछ लर्निंग की आवश्यकता है कि हम छोटी मोटी दूरी के लिए अपने साधनों का, अपने मोटरसाइकिलों का यूज़ ना करें और जहाँ तक संभव है वो साइकिल यूज़ करें, जिससे कि हमारा पर्यावरण, हमारा नेचर बचा रह सके। कोई भी काम यदि आज हम करने जाते हैं तो उसके पीछे हमको कोई इसका मोटिवेशन होता है कि नहीं, उन्होंने ऐसा कहा है या मैं उनको देख के मैं उनसे सीख रहा हूँ तो मुझे ये काम करना चाहिए। इस पूरी cycling के दौरान आपका मोटिवेशन, आपके मोटिवेशन कौन थे?
सबसे पहले तो ये काम करने के लिए तो मैं अपने पापा का मतलब शुक्रिया कहूँगा कि मतलब उन्होंने जो मुझे इस चीज़ों के लिए मुझे काफ़ी मतलब प्रमोट किया था। तो मेरे पापा का ये लास्ट विश था कि ये मैं गोल्डन क्वाड्रिलेटरल cycling करूँ और साथ ही साथ उनका आशीर्वाद भी
आपने अभी बोला कि मैं रोकना चाहूँगा, आपने ये बोला कि लास्ट विश थी, तो इसका मतलब क्या है?
हम्म। मेरे पापा इलेवन नवंबर को एक्सपायर कर गए थे तो उनकी आखिरी इच्छा भी थी कि ये cycling करूँगा मैं।
जी।
तो उस टाइम कहा था पापा ने कि तुम करना इस सीज़न में, क्योंकि एक सीज़न होता है कि आप इतने ये सीज़न छोड़ दिया तो फिर ये एक दो साल बाद ही आएगा, एक साल बाद ही आएगा कि मतलब कि आप इस वेदर में कर पाएँगे इतना लॉन्ग रूट।
जी। जी।
तो उन्होंने कहा था, तो फिर मैंने किया भी और हो चुका है। सब उनके आशीर्वाद से सब सारा कुछ सही भी रहा। कभी कभी तो ये था कि इतना थक जाते थे कि सो गया था मैं मतलब साढ़े चार बज गया था सुबह के, चार बज गए थे तो सो गए थे। तो फिर अचानक से सपने में पापा मतलब दिखे, कहे कि उठो, साइकिल चलाने नहीं जाना है। तो फिर मतलब वो भी अच्छा है कि एक वही मेमोरी है कि मतलब कि जो हमेशा याद रहता है कि मतलब कि ये था कि कहीं ना कहीं मतलब पापा साथ में थे।
भैया के पिताजी जहाँ भी होंगे उनको बहुत सुकून मिल रहा होगा कि उनके एक पुत्र ने उनकी अंतिम इच्छा को पूरा किया। और लगभग हम हर पुत्र को ऐसा होना चाहिए कि जो पिता की इच्छाओं पे खरा उतरे और उनके सपनों को पूरा करने का प्रयास करे। कई चूँकि तेरह स्टेट आपने पार किए हैं और मौसम अलग-अलग स्टेटों में अलग-अलग पाया जाता है। अभी जब आपने साउथ बताया और नॉर्थ बताया तो वहाँ तो गर्मी भी होगी, कहीं कोहरा भी मिला होगा, तो मौसम का आपने कैसे मैनेज किया?
मौसम का मैनेज मैंने, मेरे साइकिल्स में सारे लाइट्स होते ही हैं, तो मैं अधिकतर जो राइड स्टार्ट करता था morning, early morning four thirty five A M, मतलब ये पाँच बजे, चार, साढ़े चार बजे से स्टार्ट करते थे।
जी।
तो वाराणसी से निकलते समय पर डे पर डे मैंने फॉग में cycling की है। हाथ पूरे ऐसे जम जाते थे कि मतलब ग्लव्स निकालने में दिक्कत, ग्लव्स निकालने में दिक्कत, कुछ खाओ तो उसका रैपर खोलने में दिक्कत, और मतलब ये कि मतलब हाथ काम नहीं करता था।
जी।
लेकिन एक अंदर से जुनून था कि मतलब करना है तो करना है, क्योंकि हमारे क्लब के सीनियर मेंबर हैं प्रियरंजन सर, तो वो उन्होंने कहा था कि आप करेंगे तो आपके, आप कर सकते हैं।
करना है। जी।
तो उनका भी मैसेज और मतलब काफ़ी उनका सारा सपोर्ट रहा, ये राइड उन्हीं की वजह से कंप्लीट हो पाई है।
जी।
तो ये राइड मतलब क्या है कि बहुत चैलेंज था, बहुत चला, पर डे अलग अलग challenge, per day hour and hour.
अलग अलग challenge.
मतलब आप ये सोच लीजिए कि आज सुबह ठंड है तो आज यहाँ ठंड से झेल रहे हैं, अगर सुबह जहाँ धूप हो रही है तो वहाँ पे धूप से अलग वो उसमें cycling करते हैं तो वो अलग वो, फिर जब आप जब पूरे बॉडी से मतलब पसीना हो रहा है दोपहर में, फिर उसके बाद जब शाम हो रही है तो फिर उसके बाद ठंड बढ़ रही है, तो फिर आप ये तो है नहीं कि बार बार आप कपड़े बदलेंगे, फिर कहीं तो आप मतलब उसमें आपके टाइम जाएगा, तो उसको भी फेस करना पड़ता था। काफ़ी अच्छा था एक्सपीरियंस।
तमाम मुश्किलों के बावजूद और तमाम समस्याओं से जूझते हुए एक बहुत लंबी यात्रा करके आए हैं उत्कर्ष जी। बहुत सारे लोग मिले होंगे आपको इस यात्रा में और हर स्टेट की अलग अलग लोगों का रहन सहन अलग अलग है। लोगों का सहयोग आपको किस तरीके से मिला और कहाँ सबसे ज़्यादा आपको जब लोग देखते थे तो सहयोगी हो जाते थे कि नहीं आप इतने दूर से आ रहे हैं तो आपकी मदद करनी चाहिए, कहाँ कैसे लोग थे?
सब मैं सबसे पहली बात कहूँगा कि हमारे यहाँ थोड़ा सा पुलिस और ये जितने भी मतलब आम जनता हैं, मतलब जितने भी सारे लोग थे सब कोऑपरेट करते थे, सभी अच्छे थे। मतलब ये ये लोग जहाँ तक ऐसा करते थे कि मतलब कि सुबह अगर इनके दुकान पे कभी नाश्ता करने जाते थे ना, मतलब मैं आपको बात करूँगा महाराष्ट्र से, से लेके बैंगलोर साउदर्न पोर्शन पूरा, मतलब तमिलनाडु उड़ीसा तक सारे जगह ऐसा ऐसा कई जगह रहा है कि सुबह अगर नाश्ता करते थे, कॉफ़ी पिया, तो उसके लोग पैसे नहीं लेते थे। वो पूछते थे कि आप कहाँ से आ रहे, कैसे आ रहे, साइकिल से कितने दिन लगे। तो जब उनको पता लगता था कि इतने दिन में अगर आपने कंप्लीट किया है तो इतना आपने cycling किया तो हमारी तरफ से आपके लिए कुछ बनता है इस शहर की तरफ से, तो वो लोग इतना मतलब सपोर्ट करते थे ना, तो मतलब मुझे बीस तीस किलोमीटर के लिए अलग सा मोटिवेशन होता था कि जब वो उसने इतना किया है मेरे लिए तो करना चाहिए, करना चाहिए, तो तो अच्छा लगता था।
जी। सही है। जी।
और एक बात ये है कि मैं महाराष्ट्र पुलिस के लिए कहूँगा, मैंने महाराष्ट्र पुलिस में जहाँ जहाँ अपना लॉगबुक सिग्नेचर अटैच कराया था, तो वहाँ के महाराष्ट्र पुलिस मतलब इतनी अच्छी है, इतनी अच्छी है कि उन्होंने मेरा लॉजिंग और फूडिंग मतलब उनके तरफ से, मतलब उन्होंने मतलब मेरा एक दिन महाराष्ट्र में मुझे बिना मतलब मतलब अपने से नहीं कुछ पैसा खर्च करना पड़ा, उन्होंने सारा कुछ अरेंज करके किया।
जी। जी।
क्योंकि वो लोग कहते थे कि आप जब इतना कुछ कर रहे हैं सबके लिए तो हम लोग की तरफ से भी कुछ बन फ़र्ज़ बनता है कि हम आपके लिए कुछ करें।
कुछ फ़र्क।
तो ये बहुत अच्छा लगता था।
महाराष्ट्र पुलिस का विशेष रूप से धन्यवाद देते हैं उत्कर्ष। और इस पूरे सफ़र में खान पान को लेके, डाइट को लेके आप, आपने किस तरीके से मैनेज किया, क्योंकि कहीं अच्छा खाना मिल सकता था, कहीं नहीं मिल सकता था। एक जनरली जो डाइट है वो आपने क्या ली?
जनरली डाइट मैं आपको बताऊँ तो मैं अंदर से इतना मतलब वो <laughs> सेल्फ मोटिवेट भी था कि मुझे मॉर्निंग में सिर्फ एक कप स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी और कुछ मतलब ड्राई फ्रूट्स ये मैं अपने साथ हमेशा रखता हूँ।
जी। जी।
मतलब ड्राई फ्रूट्स और स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी अगर नहीं है तो मतलब बाज़ार मार्केट से मॉर्निंग टाइम पे मतलब एक स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी पी लेते थे तो अस्सी नब्बे किलोमीटर जो है मैं उस कॉफ़ी और वाटर मतलब हाइड्रेशन से मतलब अपना सारा कवर कर लेता था।
हम्म।
और रात का डाइट के बाद करूँ कि मैं दोपहर में कोई भी मील नहीं खाता था। मतलब अगर बाहर का क्या है कि बाहर हर एक जगह आपको स्वाद नहीं, वो टेस्टी नहीं, टेस्ट की वजह से हेल्दी खाना नहीं मिलेगा।
जी।
तो अधिकतर दोपहर के टाइम पे जूस का और फल का यूज़ करता था क्योंकि वो लाइट होता था और मुझे cycling के लिए काफ़ी अच्छा होता था। तो ये अच्छा भी है, जूस और फल का ही यूज़ करता था और रात में सिर्फ डिनर करता था।
अभी जब ऑफ कैमरा हमारे ये उत्कर्ष से बात हो रही थी तो इन्होंने बहुत मतलब कह सकते हैं लापरवाही लोगों में है और उस घटना का जिक्र किया कि लोग हाईवेज़ पे और सड़कों पे किस तरीके से लापरवाही से चलते हैं। तो हम उनसे ही जानेंगे कि इनको सफ़र के दौरान ऐसे कौन-कौन से लोग मिले जो अपने राइडिंग के लिए और अपने फैमिली के प्रति, फैमिली के लिए जब सफ़र पे निकलते हैं तो सिक्योरिटी के नाम पे वो कुछ नहीं लेते हैं। तो ऐसा जो आप हमारी बातचीत हुई वो आप हमारे व्यूअर्स को बताइए।
पहली बात मेरा ये कहूँगा, पहला एक्सीडेंट मैंने देखा था राजस्थान और गुड़गांव से, गुड़गांव बॉर्डर से मतलब राजस्थान की तरफ जो मूव करते हैं तो वहाँ पे फॉग था मॉर्निंग का फाइव ए एम के लगभग।
जी।
तो उस टाइम एक फैमिली अपनी कार से चल रही है, फिर उसके बाद मतलब उसमें पीछे कोई लाइट नहीं था, एक लाइट जल रहा था, लाइट वो भी रेड कलर का लाइट जलता है बैक लाइट में, लेकिन वो तीन होते हैं कार में, एक बीच में साइड साइड और एक बीच में ऊपर में।
हम्म। हम्म।
तो वो लाइटिंग का प्रॉब्लम की वजह से वो चल रहा था, बस एक ही लाइट काम कर रहा था उसका बीच वाला, और साइड में उसका दोनों रेड लाइट नहीं जल रहा था, जो इंडिकेशन नहीं होता है। तो उसके बाद उसने, मैं उसके पीछे पीछे चल रहा था, फॉग था काफ़ी, इतना फॉग था कि मतलब बीस मीटर बहुत मुश्किल से दस मीटर तक ही दिख पाएंगे।
देख पाएंगे। जी।
तो उस फॉग में पीछे चल रहा था। फिर मैंने एविडेंस के लिए एक फ़ोटोग्राफ्स के लिए मतलब माइलस्टोन के साथ फ़ोटो लेना होता है, तो उसके लिए एविडेंस के लिए मैं रुका।
जी।
ये भगवान का ये अच्छा था कि मतलब कि उसमें मुझे फ़ोटो लेना था, ये मुझे याद था कि मतलब फ़ोटो लेना है तो रुकते हैं, तो मैंने रुक गया। तो उसके बाद ही एक ट्रक वाला पीछे से उस कार को हिट कर गया, मतलब एक टर्निंग था वहाँ पर, एक्सीडेंट हो गया और उसमें पाँच मेंबर थे फैमिली के, सभी को कोई ना कोई इंजरी हो गया था।
एक्सीडेंट हो गया। जी।
तो वो है कि घर को अगर अपने सेफ मतलब कुछ सेफ रखना होता है तो लोग क्या है कि अपने आप को मतलब वो है कि कभी भी हाईवे पे किसी भी तरीके गाड़ी यूज़ कर ले रहे हैं, कहीं भी, भी चले जा रहे हैं, तो वो ना करें क्योंकि जीवन है तो सब कुछ है।
आगे का क्या प्लान है? अब आगे आप किस यात्रा पे निकलना चाहते हैं और और क्या रिकॉर्ड तोड़ना चाहते हैं आप?
आगे एक मैं एक अच्छा सा रिकॉर्ड बनाना चाहूँगा, कश, कश्मीर टू कन्याकुमारी। वो अभी गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में seven days eight hour something में कुछ नहीं, ने किया है, तो उसको मैं ब्रेक करने का सोचूँगा। वो सपोर्ट व्हीकल के साथ होगा, तो उसमें काफ़ी सारे स्पॉन्सर्स भी होंगे, तो वो मिल जाता है तो अगर हुआ तो इस साल ही मतलब नवंबर या अक्टूबर में करेंगे।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इतनी बड़ी राइड से आने के बाद भी इनका जुनून जो है, जोश जो है कम नहीं हुआ है और नवंबर में एक नई राइड के लिए तैयार हो रहे हैं और आराम कर रहे हैं। उत्कर्ष, आप ये बताएँ कि जो यूथ है, जो हमारे देश का यूथ है, आजकल बाइकिंग पे, बाइक रेसिंग पे और साधनों जो पेट्रोल डीजल के जो वाहन हैं उन पे ज़्यादा फोकस है, cycling वो नहीं करना चाहता। यूथ के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
यूथ के लिए मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि मॉर्निंग में कुछ न कुछ करके कोई भी वर्कआउट करे। वर्कआउट करने के साथ साथ सबसे इजी वे में होता है cycling. cycling क्या है ना कि आप अपने शहर को आसपास सारी कुछ सुंदरताओं को मतलब प्रकृति को सारे मतलब सब कुछ आप देखते हैं तो सुबह सुबह अच्छी चीज़ देखेंगे तो आपका मतलब दिन भी अच्छा होगा।
जी।
तो मैं तो कहूँगा कि cycling is the best exercise.
जैसा कि बताया उत्कर्ष ने कि cycling बहुत ज़रूरी है। यदि आप जनरली पूरे दिन नहीं यूज़ कर सकते तो सुबह शाम तो एक रूल रेगुलेशन आपका होना ही चाहिए कि हमको cycling करनी चाहिए। इस पूरे cycling के सफ़र में आपका कितना बजट आया है?
cycling में अभी ये फोर्टी थाउजेंड तो लग चुका है। ये सारा कुछ फोर्टी थाउजेंड मतलब जो मुझे मेरे पास एक भी पैसा मतलब अभी नहीं था एक टाइम पे, तो ये सारा मतलब जो सपोर्ट है, जो भी मदद है छोटा बहुत, ये सारा हमारे प्रियरंजन भैया ने किया है। तो ये सारा उन्हीं की वजह से ये ये राइड उन्हीं की वजह से ही पूरी हो हुई है।
कई सारे हमारे देश की एक टेंडेंसी है, लोगों की मानसिकता है कि अगर गेम की बात की जाए तो क्रिकेट या हॉकी, फुटबॉल का तो नाम बहुत पीछे आ जाता है। यूथ यदि cycling को अपने कैरियर के तौर पे लेना चाहे तो उसके लिए आप क्या मैसेज करेंगे? क्या cycling भी एक कैरियर हो सकता है?
हो सकता है, ये हो सकता है, लेकिन अभी क्या है कि किया जा सकता है। हम लोग आगे अभी स्टेट और नेशनल में भी मतलब हमारे यहाँ से मतलब जो भी लोग अभी इच्छुक हैं हम लोग सभी लोग हम लोग उसके लिए भी ट्रायल देंगे।
जी। जी।
अगर हो गए सेलेक्ट तो फिर हम लोग भी आगे गेम्स के लिए ट्राई करेंगे।
नेशनल गेम्स के लिए।
नेशनल cycling मतलब इसके लिए।
जी। तो आप जैसे कि एक cycling करते हैं और cyclist हैं, भारत में cycling की क्या स्थिति है?
हम्म।
गवर्नमेंट अगर खेल को यदि मैनेज करे तो गवर्नमेंट cycling के लिए क्या कर रही है, क्या कुछ कर रही है, और इसमें जो प्लेयर्स हैं वो कि, किस हद तक उन्हें आगे बढ़ाया जाता है?
गवर्नमेंट cycling पे बहुत अच्छा ध्यान देती है, लेकिन अभी जो मैं कर रहा हूँ वो अलग है। ये क्योंकि ये एक ट्रैवल्स और मतलब टूर ट्रैवल्स में ही आता है एक तरीके से, क्योंकि आप cycling करते हैं वो स्प्रिंटिंग और जो ओलंपिक्स और गेम्स में है वो cycling अलग है, ये cycling अलग है। इसमें क्या है कि आपको मतलब सारा कुछ मैनेज अपने से करना होता है, और वो cycling क्या है कि उसमें आपको सारा कुछ प्रोवाइड होता है, आपको सिर्फ फोकस करना होता है cycling पे, साइकिल पे ही फोकस करना है।
खुद से करना है। जी।
तो यही।
तो जैसा कि आपने देखा, हमने बहुत सारी बातें की, बहुत उत्कर्ष ने बताया कि किस तरीके से हमें अपने राइडिंग के दौरान, ट्रैवलिंग के दौरान अपनी फैमिली का, खुद का ख्याल रखना चाहिए और हमें इस इनकी बातों से बहुत कुछ सीखना चाहिए कि कभी भी जीवन में निराश नहीं होना है और आगे बढ़ते रहना है, सफलता आगे बढ़ने में ही मिलती है। तो उत्कर्ष, आपका हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जो इतना आपने समय निकाला और अपने बारे में बताया, राइड के बारे में बताया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you. आप आपने इतना कुछ <laughs> मतलब किया उसके लिए thank you. और वैसे ये है कि अगर आप आगे बढ़ते रहते हैं तो आपको इस रूट पे ये क्या है कि ना काफ़ी हर एक टाइम पे बहुत अलग अलग चैलेंज था। फिर मैंने कभी भी मतलब पीछे मुड़ के उस हाईवे को भी नहीं देखा कि मतलब कि ये अभी इतना दूर चला मैंने क्रॉस कर लिया, उसको भी मैंने नहीं क्रॉस करके देखा था। बस ये था कि आगे फोकस होता था कि आगे दिल्ली इतना किलोमीटर है, मुंबई इतना किलोमीटर है, तो वो सिर्फ उसी को फोकस करते थे, उसी को दिमाग में टारगेट बनाते थे। और मैंने, मेरा टारगेट था कि फोर्टी वन डेज़ में या फोर्टी डेज़ में कंप्लीट करने का, उसको मैंने thirty six seven, thirty six days seven hours में कंप्लीट किया। और अच्छा लगता है कि अपने आप को ही मतलब देख के कि मतलब कि अपने मैंने जो शेड्यूल बनाए हुए थे टाइम को भी उससे भी कम दिन में किया।
जी।
तो वो अच्छा लगता है।
तो जैसा कि आपने देखा, अगर ये इंटरव्यू आपको अच्छा लगा हो तो इसे शेयर कीजिएगा उन लोगों तक जो लाइफ में कुछ करना चाहते हैं, और अपनी राय, अपनी बात आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और इसी तरह के लोगों से मिलने के लिए, जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। हम मिलते रहेंगे, ऐसे ही लोगों की कहानी आप तक पहुंचाते रहेंगे। मैं हूं Rajesh, YouTube channel bro Gyan talk से। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.